Welcome back दोस्तों, आ गए हैं हम एक नए व्लॉग में। तो अभी हमारी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम शुरू हुई है। आपने हमारे पिछले व्लॉग में देखा होगा तो मेरी थियरी एग्ज़ाम शुरू हुई थी तब टाइम, लेकिन हमारी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम उसके बाद ही शुरू होने वाली थी। लेकिन अहमदाबाद में काफ़ी सारी बारिश हुई उस टाइम, तो हमारी एग्ज़ाम पोस्टपोन की गई क्योंकि काफ़ी सारी जगहों पे पानी भर गया था। तो अभी हमारी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम शुरू हुई है। कल एक प्रैक्टिकल एग्ज़ाम मैं दे के आया हूँ। कल हमारा पैथोलॉजी का प्रैक्टिकल एग्ज़ाम। तो अभी मैं उसके कुछ डायग्राम, एग्ज़ाम के कुछ इम्पोर्टेंट डायग्राम है वो मुझे ड्रॉ करने के बाकी थे, तो मैं उसे ही ड्रॉ कर रहा था। देखो ऐसे ऐसे डायग्राम आपको जर्नल्स में ड्रॉ करने होते हैं। देखो ये जर्नल है और ऐसी पेंसिल आती है। देखो इस पेंसिल से आप इसे ड्रॉ कर सकते। तो मैंने आपको दिखाने के लिए फर्स्ट ईयर की जर्नल्स भी निकाली है। देखो ऐसे ऐसे फर्स्ट ईयर में भी आपको एनाटॉमी सब्जेक्ट का काफ़ी सारे डायग्राम आपको ड्रॉ करने होते हैं। तो कल हमारी पैथोलॉजी की प्रैक्टिकल एग्जाम है, उसमें कुछ टेबल वाइवा होंगे, मीन्स इंस्ट्रूमेंट होंगे, थियरी एग्जाम के कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे हमको, और इस जर्नल्स में से हमको कुछ प्रैक्टिकल है वो पढ़ के जाने और वहाँ पे उसका एग्ज़ाम होगा। मैंने अभी आपको बताया ना कि काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट और कुछ चीज़ें पूछते हैं, टेबल पर वो पड़ी रहती है और उसके बारे में कि उसका नाम क्या है वो पूछते हैं। देखो वो ये चीज़ है, देखो ये सारी वैक्यूटीज है, मीन्स के वैक्यूम ट्यूब है जिसमें ब्लड कलेक्ट किया जाता है। पहली है वो ब्लू वाली है, उसमें कौन सा एंटीकोएगुलेंट मौजूद रहता है वो भी पूछते हैं, और फिर उसका क्या यूज़ है वो भी पूछते हैं। रेड वाली तो आपने शायद से काफ़ी जगह पे देखी होगी आपने रेड वाली तो, और ये ब्लैक वाली भी आती है, ब्लू वाली, ब्लैक में है वो ESR का यूज़ है, ESR करने के लिए। और ये ग्रे वाली है, ग्रे वाली उस ब्लड शुगर टेस्ट उससे किया जाता है। और भी है देखो काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट, देखो यूरिन एनालिसिस स्ट्रिप है, फिर ये भी आपने देखा होगा ब्लड एडमिनिस्ट्रेशन सेट है वो, फिर यूरिन एनालिसिस स्ट्रिप हो गई, और स्टर्नल पंक्चर प्रोसीजर नीडल हो गई। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो अभी उसके नाम हमें याद रखना।
The next day.
Good morning दोस्तों, तो अभी तो 9:30 बजे और मैं प्रैक्टिकल के लिए आ गया। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर हमको स्लाइड्स दिखाई गई थी और उसमें से हमें स्पॉटिंग्स थे वो लिखने थे, तो उसके कुछ 5 मार्क थे, तो हमने वो तो कंप्लीट कर दिया। लेकिन अभी हमारा एक्सरसाइज वाइवा और टेबल वाइवा है, तो उसके लिए हमें जाना है।
तो फाइनली हमारी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम दूसरी ख़त्म हो गई। अभी 12 बज गए और मैं रूम पे वापस आ गया। काफ़ी टाइम लग गया क्योंकि मेरा रोल नंबर आखिर में है, तो आप समझ ही सकते हैं कि इतना तो टाइम लग ही सकता है। तो मीन्स अच्छा गया, ऐसा भी खास बुरा भी नहीं था। और हमें तो इतनी एक्सपेक्टेशंस रहती है कि पास हो जाए इसमें बस, और कुछ नहीं। तो बस अभी थोड़े टाइम आराम करते हैं और उसके बाद खाना खाने जाएंगे।
The next day.
Morning दोस्तों, जा रहे हैं माइक्रोबायोलॉजी का प्रैक्टिकल देने के लिए और काफ़ी सिमिलर ही सिलेबस है, जैसे स्लाइड एग्जामिन सिमिलर ही सिलेबस है, जैसे कि स्लाइड एग्जामिनेशन, फिर टेबल वाइवा, वही थियरी एक्सरसाइज। तो उसके आगे भी एक प्रैक्टिकल है, उसके बाद हमारी एग्ज़ाम कंप्लीट होगी।